हेलो स्टूडेंट्स, मैं वंदना लाहौरा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल विजन एंड नेविगेशन में। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे chemical reactions and equations chapter में से इम्पॉर्टेंट एक्टिविटीज़, क्योंकि इस बार का जो पेपर है सिलेबस कम होने की वजह से जो रिड्यूस हो गया है सिलेबस, उस वजह से ज़्यादा तो नहीं हुआ है, फिर भी जो रिड्यूस रिडक्शन हुआ है उसकी वजह से जो चैप्टर्स हैं उनमें से एक्टिविटीज़ में से क्वेश्चन आना बहुत बड़े चांसेस हो गए हैं। और स्पेशली बॉक्सेस में से जो आपकी टेक्स्ट बुक में ये बॉक्सेस दिए गए हैं इनको हम इग्नोर नहीं करेंगे। तो आज इस वीडियो में हम इस चैप्टर के जो बॉक्सेस के क्वेश्चन है, एक्टिविटीज़, उनके सॉल्यूशन और कंक्लूजन्स और ऑब्जर्वेशंस को स्टडी करेंगे। तो सबसे पहली जो एक्टिविटी है वो है पेज नंबर वन पर ही है, चैप्टर के शुरू में आप देख रहे हैं। इसमें इसमें हमें मैग्नीशियम जो है उसकी एक्शन की एक्टिविटी कराई गई है, रिएक्शन कराया गया है ऑक्सीजन के साथ। तो इसमें हमारा एम क्या है, to study the reaction of magnesium with oxygen. अब हमें इसमें क्या होता है, रिबन, मैग्नीशियम कैसा होता है, मैग्नीशियम जो है एक रिबन जैसे ही फॉर्म में आता है, कॉयल के जैसा होता है, वो सर रिबन के जैसा होगा। तो उसको हम क्या करेंगे, क्लीन करेंगे मैग्नीशियम रिबन को। तो लगभग दो सेंटीमीटर का हम इतना बड़ा मैग्नीशियम का रिबन का थोड़ा सा टुकड़ा हम ले सकते हैं और उसे सैंड पेपर से क्लीन कर सकते हैं। सैंड पेपर से क्लीन करने के बाद उसको अब एक टोंग लेंगे, पेयर ऑफ टोंग की हेल्प से you can see in this diagram this is tong. इससे टोंग से उसको हम पकड़ेंगे और बर्नर के पास, हम कैंडल भी यूज़ कर सकते हैं इसमें, लैब के अंदर तो बर्नर होता है तो बर्नर हम यूज़ करेंगे, स्पिरिट लैम्प यूज़ कर सकते हैं। तो बर्नर जो है उसके पास लेके जाएंगे तो क्या होगा, अब इन्होंने बोला है activity needs the teacher as assistance, it would be better if students wear suitable eye glasses. तो ये प्रिकॉशन के लिए है। तो hold it with a pair of tongs and burn it using a spirit lamp और burner and collect the ash so formed in a watch glass as shown in figure 1.1। इस फिगर में जैसे दिखाया गया उस प्रकार से हम करेंगे। और ये वॉच ग्लास है, तो इसमें जो मैग्नीशियम रिबन है जलने के बाद वाइट कलर का पाउडर ऑब्टेन होता है। हमने क्लास में करके भी देखा है, नाइन्थ क्लास में भी करवाया था, ये eighth class, seventh, seventh class में भी है ये वाली एक्टिविटी। NCERT की सेवन्थ क्लास की बुक में ये एक्टिविटी है। तो अब मैग्नीशियम रिबन को सिंपली हम जला के देखेंगे तो एक वाइट कलर का पाउडर मिलेगा, एकदम वाइट। ऐसा नहीं है कि हमें ऐश जो होती है, राख जो होती है वो ग्रे कलर की होती है, तो वो नहीं, वाइट कलर का पाउडर मिलेगा जो कि जिस जो कि क्या है, मैग्नीशियम ऑक्साइड है। हमने क्या लिया, ओनली प्योर मैग्नीशियम लिया जिसको सिर्फ जलाया। तो उसमें हमने क्या ऐड किया, कुछ भी ऐड नहीं किया बाहर से।
फिर भी हमें मैग्नीशियम ऑक्साइड मिली। तो ये ऑक्साइड जो है वो क्या है? ऑक्सीजन का पार्ट ऐड हुआ। तो ऑक्सीजन कहाँ से ऐड हुई? क्यों? क्योंकि कंबस्चन जो है वो ऑक्सीजन की प्रेजेंस में होता है और ये हमें बताता है कि जलते वक्त जो ऑक्सीजन यूज़ हुई थी वो मैग्नीशियम के साथ रिएक्ट हुई। तो हमने क्या ऑब्जर्व किया? It is observe that magnesium ribbon burns with a dazzling white flare flame and leaves residue as to a white powder. White powder जो मिलेगा वो रेसिड्यू होगा और डेजलिंग फ्लेम होगी। तो कंक्लूजन क्या मिला इसका? It is concluded that magnesium ribbon reacts with oxygen in the presence of air and form white powder of magnesium oxide. ये आपको याद रखना है। और मैग्नीशियम की जलने पर जो रिएक्शन है वो आगे हमारे आएगी, मैं बता दूंगी आपको कौन सी रिएक्शन है। पहले हम एक्टिविटीज़ पे नज़र मार लेते हैं। एक्टिविटी 1.2, ये छोटी सी एक्टिविटी है। इसमें लेड नाइट्रेट जो solution है एक टेस्ट ट्यूब में लेंगे और टेस्ट उसमें पोटेशियम आयोडाइड solution डाल डालेंगे तो हमें क्या मिलेगा। तो लेड लेड नाइट्रेट जो है वो पोटेशियम आयोडाइड के साथ रिएक्शन करेगी और क्या होगा, लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड की solution जो है वो क्या देती है, येलो प्रेसिपिटेट। और ये अब की बार जो हाफ ईयरली क्वेश्चन आया था, हाफ ईयरली में क्वेश्चन आया था, वो उसके ये क्वेश्चन आया था कि क्या, तो इसका आंसर है इसका what do you observe, हमने क्या ऑब्जर्व किया कि yellow precipitate, yellow precipitate obtain हुआ है, ठीक है। और येलो प्रेसिपिटेट तो हमारी ऑब्जर्वेशन है और कंक्लूजन क्या निकला कि aqueous solution of lead nitrate react with aqueous solution of potassium iodide to form a yellow precipitate of lead iodide. और जो ये येलो प्रेसिपिटेट है ये क्या है, लेड आयोडाइड है। येलो प्रेसिपिटेट किसका है, लेड आयोडाइड का है, ठीक है। नेक्स्ट एक्टिविटी, इसका डायग्राम है ये रहा, ये इस जिंक ग्रैन्यूल वाली एक्टिविटी का डायग्राम है। तो हम एक्टिविटी पढ़ते हैं पहले। ये जो एक्टिविटी है इसमें जो हमें आ, हमारा मकसद क्या है इस एक्टिविटी का पढ़ने का, इसमें जो रिएक्शन है इसका मकसद ये है, हमें क्या पता लगाना है कि chemical reaction between zinc metal और डाइल्यूट एसिड, कोई भी डाइल्यूट एसिड हो, उसके चाहे वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड हो या सल्फ्रिक एसिड, उसमें जिंक मेटल का क्या रिएक्शन होता है? जिंक और HCl या H2SO4 के बीच में क्या रिएक्शन होती है, ये हमें पता लगाना है। तो प्रोसीजर क्या है? प्रोसीजर भी हमें ध्यान रखना है कि हमें take few zinc granule in a conical flask. यहाँ पे ये कोनिकल फ्लास्क है, इसमें ये जिंक ग्रैन्यूल है जो कि लैब में, जूनियर साइंस लैब में इजीली अवेलेबल होते हैं। तो ये जिंक ग्रैन्यूल है और इसमें डाइल्यूट सल्फ्रिक एसिड डाली। डालने पे क्या होगा, एसिड को हमें ध्यान से हैंडल करना है और हम अपनी ऑब्जर्वेशन रिकॉर्ड करेंगे। तो जब हम कोनिकल फ्लास्क को टच करेंगे या फिर ये अगर एक्टिविटी टेस्ट ट्यूब में हो रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कॉर्क है और कॉर्क के बीच में जो होल है उसमें से एक पाइप निकाला गया है, ग्लास ट्यूब है ये, और यहाँ से क्यों, ताकि जो भी गैस यहाँ पे डेवलप होगी वो यहाँ से बाहर निकलेगी, बाहर निकलेगी और हमें उसे ऑब्जर्व करना है कि वो कौन सी गैस है। यहाँ पे लिखा हुआ है हाइड्रोजन गैस है, तो हाइड्रोजन गैस बनी होगी। चलो आगे पढ़ते हैं। ऑब्जर्वेशन में क्या होगा कि जिंक ग्रैन्यूल्स में डाइल्यूट सल्फ्रिक एसिड जब डाली जाएगी तो बबल्स बन जाएंगे। Bubbles start rising from the surface of granules in the flask and the bubbles are produced due to the evolution of hydrogen gas. Hydrogen gas के इवोल्यूशन की वजह से क्या बन रहे हैं, में, अ, क्या बनेंगे, बबल्स। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे, तो बबल्स बनेंगे। ओके, अब जिंक ग्रैन्यूल्स के बबल्स बनने लगे तो bubbles are produced due to the, किस क्यों बने हैं, हाइड्रोजन गैस की फॉर्मेशन की वजह से। ऑल्सो एक और बात होगी, जो ये फ्लास्क है ये गर्म हो जाएगा, ठीक है, एसिड जो है उसके साथ रिएक्ट करने पर फ्लास्क गर्म भी हो जाएगा। तो हमें ये पता चला कि जिंक मेटल जो है वो किसी भी डाइल्यूट एसिड के साथ रिएक्ट करने पर हाइड्रोजन गैस का इवोल्यूशन होता है और टेम्परेचर राइज होता है। तो इसका ऑब्जर्वेशन क्या है, production of hydrogen gas and flask become hot. Zinc granule plus any dilute acid, hydrogen gas evolution and evolution of gas, change in temperature, ये हमने देखा। अब ऊपर जो हमने तीन एक्टिविटीज़ की उनसे हमें क्या पता चला कि चेंज इन स्टेट।
Change in colour, evolution of gases and change in temperature. Temperature था वो ला थर्ड वाली एक्टिविटी में ज़्यादा हो गया, थर्ड वाली एक्टिविटी में गैस डेवलप हुई, फर्स्ट वाली एक्टिविटी में और सेकंड एक्टिविटी में कलर चेंज हुआ, वाइट कलर का पाउडर और येलो प्रेसिपिटेट मिला, और प्रेसिपिटेट जो था वो सॉलिड था, और जबकि हमने सॉल्यूशंस में लिक्विड यूज़ किए थे एक्टिविटी टू में, तो इस हिसाब से चेंज इन स्टेट भी हुआ। तो ये जो चार कंडीशन है ये हमें बताती है कि कोई भी CHEMICAL REACTION जब होती है तो ऐसा होता है। तो किसी भी CHEMICAL REACTION की पहचान है ये। Now next activity, activity 1.4। ये एक्टिविटी पेज नंबर 6 पर है। तो ये एक्टिविटी जो है वो हमें कॉम्बिनेशन रिएक्शन को दिखा रही है। इसमें क्या करना है, हमारा मकसद क्या है, एम क्या है, to study the combination reaction. Take a small amount of calcium oxide और a quick lime in a beaker. किसी भी बीकर में कैल्शियम ऑक्साइड और क्विक लाइम लेंगे, ठीक है। कैल्शियम ऑक्साइड जो है वो का उसका फार्मूला है कैल्शियम, यहाँ पे दिया हुआ है नीचे आप देख सकते हैं। कैल्शियम ऑक्साइड is C A O और water, calcium hydroxide is slaked lime C A O H two twice. तो बीकर के अंदर थोड़ा सा कैल्शियम ऑक्साइड लेंगे, उसमें वाटर डालेंगे, फिर बीकर को टच करेंगे तो हमें टेम्परेचर में चेंज मिलेगा। क्या चेंज मिलेगा कि vigorous reaction occurs. Calcium oxide जो है वो विग्रसली रिएक्ट करेगी, थोड़ा बबलिंग होगी, थोड़ा, अ, बीकर जो है वो हॉट हो जाएगा। ये बीकर क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा और बबल्स बनेंगे, ठीक। The vigorous reaction is the combination reaction of calcium oxide with water to form slaked lime और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को स्लेक्ड लाइम कहते भी कहते हैं और कैल्शियम ऑक्साइड को क्विक लाइम कहते हैं, ठीक है, लाइमस्टोन भी कहते हैं। तो क्या हुआ हमें, the beaker is hot because the reaction result in the release of heat energy. Beaker गर्म हो जाएगा, बबलिंग होगी, रिएक्शन होगी और कैल्शियम ऑक्साइड जो है वाटर के साथ रिएक्ट कर कर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनाएगी, कैल्शियम ये बनेगा। ये क्या है? स्लेक्ड लाइम है। आप यहाँ रिएक्शन, हम अब हम रिएक्शन में देखते हैं। कैल्शियम ऑक्साइड को हमने वाटर में डाला, कैल्शियम ऑक्साइड सॉलिड फॉर्म में थी और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है वो एक्वस था, एक्वस बनेगा स्लेक्ड लाइम जिसे हम कहते हैं। और हीट, हीट की वजह से ये बीकर जो है ये गर्म हो जाएगा। It conclude that calcium oxide undergoes a combination reaction with water, ठीक है, और फॉर्म स्लेक्ड लाइम और calcium hydroxide with evolution of heat energy. Now next activity is on page number 8, page number 7. This is, this activity shows how decomposition takes place. Decomposition reaction takes place. Activity, activity 1.5, इसमें take about 2 gram of ferrous sulphate crystal in a dry boiling tube. किसी भी ड्राई टेस्ट ट्यूब में, बॉइलिंग ट्यूब मीन्स कोई भी ड्राई टेस्ट ट्यूब में हम सल्फेट के, फेरस सल्फेट के क्रिस्टल्स लेंगे। फिर colour of the ferrous sulphate crystal को हम देख लेंगे कैसा है। फिर हीट करेंगे इस टेस्ट ट्यूब को किसी भी बर्नर के ऊपर यहाँ पे, तो और स्पिरिट लैम्प पे। तो do not point the mouth of boiling tube at your neighbours of yourself, और अपने तरफ और किसी और की तरफ ये जो माउथ है टेस्ट ट्यूब का हमेशा अपने से अवे रखना चाहिए। और ये फेरस सल्फेट के क्रिस्टल हैं यहाँ पे। तो अब क्या करना है, ऑब्जर्वेशन है कि green colour of ferrous sulphate, ferrous sulphate का कलर कैसा था? फेरस सल्फेट जो थी वो ग्रीन कलर की थी पहले, ठीक है, फेरस सल्फेट ग्रीन कलर की थी, अब वो बदल जाएगा। कैसा हो जाएगा? Gas is evolve having characteristic odour of burning sulphur, जिसकी बर्निंग सल्फर की स्मेल बनेगी इसमें, और एक गैस बनेगी जिसकी स्मेल ऐसी होगी बर्निंग सल्फर की। तो it happens because on heating ferrous sulphate decompo-, ferrous sulphate जो है वो टूट गई, डिकम्पोज हो गई सॉलिड फेरिक ऑक्साइड में, और एंड थोड़ी सी गैस बनी जो कि सल्फर डाइऑक्साइड की। सल्फर डाइऑक्साइड की जो स्मेल होती है एस ओ टू की, बहुत ही, अ, अनबियरेबल होती है, सड़ी हुई स्मेल होती है, ठीक है। और सल्फर ट्राइऑक्साइड एस ओ थ्री बनेगा, एस ओ टू और एस ओ थ्री बना। और इसकी रिएक्शन क्या होगी, यहाँ पे बुक में दी हुई है।
Two F E S O four, ये क्या है? फेरस सल्फेट। इसको गर्म किया। आप हम यहाँ देख रहे हैं कि डिकम्पोजिशन में सिंगल कंपाउंड है, रिएक्टेंट की तरफ ओनली कंपाउंड है, और गर्म सिर्फ उसे गर्म किया हमने, उसमें कुछ भी ऐड नहीं किया, और उसके बाद हमें एक, दो और तीन, यहाँ पे प्रोडक्ट साइड में तीन मिले। क्या कौन कौन मिला? फेरिक ऑक्साइड मिला, सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फर ट्राइऑक्साइड। इनकी जो है अजीब सी स्मेल थी, स्मेली था, अन अनप्लेजेंट स्मेल थी, और ये ग्रीन कलर का था, ठीक, ग्रीन कलर का था। और अब जो है कंक्लूजन क्या मिला हमें कि ferrous sulphate on heating decompose, और ये रिएक्शन, ये रिएक्शन जो है वो क्या कहलाती है? डिकम्पोजिशन रिएक्शन कहलाती है। डिकम्पोजिशन रिएक्शन कहलाती है। और ये इस प्रकार हमें इस रिएक्शन को याद करना है। ये जो एक्टिविटीज़ हैं, अगली एक्टिविटी है पेज नंबर एट पर ही है, activity six. In this activity thermal decomposition हमें समझना है। जो डिकम्पोजिशन है वो दो तीन प्रकार का होता है, thermal decomposition, photo decomposition and electrolytic decomposition. ये जो एग्जाम्पल है ये थर्मल डिकम्पोजिशन का है। इसमें लेड नाइट्रेट जो पाउडर है उसको टेस्ट ट्यूब में लिया जाएगा, two gram of lead nitrate. फिर hold the test tube with a pair of tongs and heat it over a flame. What do we observe and note down the changes. तो what we, what do we observe, हमने क्या ऑब्जर्व किया कि दैट ब्राउन फ्यूम्स, इसमें क्या होगा, ब्राउन फ्यूम्स, ब्राउन फ्यूम्स निकलेंगे and the powder in the boiling tube turns into yellow residue. और जो पाउडर था टेस्ट ट्यूब में वो येलो कलर का रेसिड्यू के रूप में हमें मिलेगा। द ब्राउन फ्यूम्स किसकी थी? जो ब्राउन फ्यूम्स थी वो थी brown fumes are of nitrogen डाइऑक्साइड, जिसे हम NO2 कहते हैं, nitrogen dioxide NO2। And yellow residue किसका था? येलो रेसिड्यू जो था वो लेड ऑक्साइड का था, लेड सेकंड ऑक्साइड का येलो रेसिड्यू था। ठीक है, these are two product from thermal decomposition of lead nitrate. यहाँ पे लेड नाइट्रेट का PbNO3 ये है, आपको याद करना है इसको। लेड नाइट्रेट जो है उसको गर्म करने पर लेड ऑक्साइड मिला, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन लिबरेट हुई। ठीक है, सॉलिड, गैस और गैस फॉर्म में। आपको ये याद रखना है कि जो गैस बनेगी ब्राउन फ्यूम्स, आ सकता है कि ऐसे पूछ लें कि एक पाउडर था उसे गर्म करा गया, किया गया तो ब्राउन फ्यूम्स निकली, ठीक है, और वो जल, तो आपको फिर याद रखना है कि अगर किसी पाउडर गर्म करते हो और ब्राउन फ्यूम्स निकलती है तो वो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की हो सकती है। ठीक है, तो it include that lead nitrate undergoes thermal decomposition to give lead oxide, nitrogen dioxide gas and oxygen gas. Activity 1.7, ये थोड़ी लंबी एक्टिविटी लग रही है, और 1.8 और कितनी बच गई एक्टिविटीज़। Activity 1.7, this activity help us to understand electrolytic decomposition. ठीक है, इलेक्ट्रोलिटिक डिकम्पोजिशन को समझाएगी ये, ये एक्टिविटी। इसमें क्या करेंगे, take a plastic mug, drill two holes at its base. एक प्लास्टिक मग लेके उसमें दो छेद कर दिए, फिर fit rubber stoppers in these holes, insert carbon electrode in these rubber stoppers. In stoppers में कार्बन रोड इलेक्ट्रोड जो है वो फिट कर दी। Connect these electrode to a 6 volt battery. This is 6 volt battery. Fill the mug with water, plain water इसमें डाला। इस, इस तरीके से डालना है कि इलेक्ट्रोड जो है ये क्या हो, डूब जाए पूरी। और add a few drop of dilute sulphuric acid, थोड़ी सी सल्फ्यूरिक एसिड इस पानी में डाल दी इस, ओके। तो हमने वाटर के अंदर dilute H two S O four add किया।
टेक फिर दो टेस्ट ट्यूब लेंगे और दोनों टेस्ट ट्यूब को इसके इन दोनों के ऊपर उल्टा रख देंगे। And switch on the current, यहाँ से करंट की सप्लाई करेंगे। ऑन का ये जो सिंबल होता है ये स्विच ऑन का सिंबल है, और अगर उसमें ये पॉइंट ना हो तो ये स्विच ऑफ का सिंबल हो जाएगा। फ़िलहाल यहाँ पे स्विच ऑन का सिंबल है, इसको स्विच ऑन कर देंगे और इसको बिना छेड़े हम छोड़ देंगे थोड़े टाइम के लिए। ये रॉड जो है वो किसकी है, ग्रेफाइट रोड रोड है, यानी कार्बन रोड मतलब ग्रेफाइट की rod. You will observe that formation of bubbles at the both electrode, bubbles बनेंगे और these bubbles displace water in the test tube, और ये बबल जो है वो टेस्ट ट्यूब में वाटर को डिस्प्लेस कर देंगे, वाटर की जगह ले लेंगे। फिर once the test tube are filled with the respective, ये गैस भर जाएगी उसमें, फिर इन टेस्ट ट्यूब को हम ध्यान से हटा के अपने पास लेंगे। फिर the take this test tube one by one by bringing a burner candle, burning candle close to the mouth. फिर बर्निंग कैंडल जो है वो इनके टेस्ट ट्यूब्स के पास लेके आनी है। तो what happens in each case, दोनों केसेस में क्या होता है, which gas is present in each test tube, दोनों टेस्ट ट्यूब में कौन-कौन सी गैसेस प्रेजेंट हैं। तो हमने देखा था कि जब गैस, गैस कलेक्ट होती है तो cathode is double the volume of gas collected at the anode. अब इसमें एक एंड जो है, एक टर्मिनल तो कैथोड है और एक है एनोड। तो यहाँ पे ये पाया गया कि the gas collected at the cathode is double the volume of collected at anode, मतलब एनोड पे जितनी गैस इकट्ठी हुई है वो इतनी ज़्यादा नहीं है जितनी कैथोड में है। कैथोड पे डबल अमाउंट में कलेक्ट हुई है कोई गैस, तभी तो देखो ये नीचे यहाँ पे गैस ज़्यादा है, यहाँ पे वाटर का लेवल ज़्यादा है। फिर क्या होगा, तो the gas collected at the cathode burns, अब ये वाली जो गैस है वो पॉप साउंड क्रिएट कर, अब ये पॉप साउंड जो है ना आपको याद रखना है, पॉप साउंड किसकी आएगी अभी बताते हैं किसकी आएगी। Indicate that the gas is hydrogen gas. ये क्वेश्चन और तीन चार तरीके से पूछा जा सकता है। पॉप साउंड क्रिएट होगी जब उस टेस्ट ट्यूब के पास जलती हुई कैंडल लाई जाएगी तो ये गैस जो है वो ब्लास्ट होगी और पॉप साउंड आएगी और बबल्स फूट जाएँगे। ऑन द अदर हैंड जो दूसरी वाली गैस है उसका क्या होगा, indicate that anode support the combustion.
उस वो वो क्या करेगी, दूसरी वाली टेस्ट ट्यूब जो है उसके पास जब कैंडल लेके आएँगे तो वो जलने में हेल्प करेगी, कंबशन को हेल्प करेगी। तो इसका मतलब वहाँ पे कंबशन को हेल्प करने वाली गैस कौन सी है? ऑक्सीजन। और किस पे मिली ये? एनोड पे हमें ऑक्सीजन मिलेगी और कैथोड पे CO2 carbon dioxide मिलेगी। इसकी रिएक्शन है, मैं बताती हूँ आपको। Two H two O, two H two gas plus O two, ये भी गैसियस फॉर्म में, ठीक है, ये रिएक्शन होगी। तो ये हाइड्रोजन जो है वो पॉप साउंड के साथ जलेगी और जो ऑक्सीजन है वो कंबशन को हेल्प करेगी और इससे हम पहचान लेंगे। तो हमें क्वेश्चन में ये भी पूछ सकते हैं एग्जाम में कि एक गैस जो थी उसने कंबशन को वो किया, सपोर्ट किया और एक टर्मिनल पे जो गैस मिली वो पॉप साउंड के साथ बर्न की। तो या तो दोनों गैसेस बताइए आप, या दोनों गैसेस के बारे में पूछा जा सकता है कि पॉप साउंड वाली कौन सी गैस है या फिर ऑक्सीजन को, सॉरी कंबशन को सपोर्ट करने वाली कौन सी गैस है। ये एक्टिविटी लंबी और बहुत ही इंपॉर्टेंट है हाइड्रोजन की पॉप साउंड वाली, ठीक है। अभी नेक्स्ट है activity 1.8। This activity help us to understand in understand photo decomposition. हमें क्या पता चलेगा इससे? Photo decomposition, light, photo में यहाँ पे photo refers to, photo means light, light से भी डिकम्पोजिशन होता है, हीट से भी डिकम्पोजिशन होता है और इलेक्ट्रिसिटी से भी डिकम्पोजिशन होता है। तो जो डिकम्पोजिशन हीट से हुआ वो थर्मो, जो इलेक्ट्रिसिटी से हुआ वो इलेक्ट्रोलिटिक और जो लाइट से होगा वो फोटो डिकम्पोजिशन। अब ये हम थर्ड टाइप का डिकम्पोजिशन जो है ये फोटो लाइट वाला डिकम्पोजिशन पढ़ रहे हैं। इसमें सिल्वर क्लोराइड को एक चाइना डिश में लिया गया, फिर उसको धूप में रख देंगे, तो सिल्वर क्लोराइड के साथ क्या होगा ये हमें बताना है। तो ऑब्जर्वेशन is that white होती है सिल्वर क्लोराइड का कलर कैसा होता है? सिल्वर क्लोराइड जो है वो वाइट होती है और लाइट की वजह से, सनलाइट की वजह से वो सिल्वर क्लोराइड कैसी हो जाएगी? ग्रे कलर की। सिल्वर क्लोराइड का कलर ग्रे हो जाएगा। और क्यों हो जाएगा, क्या बन गया वहाँ पे? टू ए जी सी एल जो वाइट थी वो सनलाइट की वजह से वहाँ पे सिल्वर, चांदी, सिल्वर बन गया, सिंपल सिल्वर जो कि ग्रे है, और chlorine, simple chlorine gas, chlorine जो है वो गैसियस फॉर्म में मिलेगी। Next activity 1.9, this tell us about displacement reaction. Page number 10 पर एक्टिविटी 9 है, 1.9, हम इसको रीड करते हैं। Take 3 iron nails and clean them by rubbing with sand paper. दो लोहे की कीलें लेनी है और उनको क्लीन करना है सैंड पेपर से। टेक 2 टेस्ट ट्यूब्स, दो टेस्ट ट्यूब लेनी है, एक ए और दूसरी बी, उनको लेबल कर देंगे ए और बी से। फिर उन दोनों कीलों को, आयरन नेल्स को एक धागे से बांधेंगे और दोनों को ध्यान से बिल्कुल एक कॉपर सल्फेट, कॉपर सल्फेट की जो भरी टेस्ट ट्यूब है, टेस्ट ट्यूब बी में क्या है, कॉपर सल्फेट है, उसमें दोनों कीलों को यहाँ पे आप जिस तरीके से सेटमेंट देख रहे हैं ऐसे डाल देंगे। ठीक, 20 मिनट तक ऐसा रहे करेंगे, रखा रखेंगे, फिर देखते हैं क्या होता है। After 20 minute take out the iron nails from the copper sulphate solution. Copper sulphate solution जो है वो कैसे कलर का होता है, ब्लू कलर का होता है। कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन ब्लू होता है। और compare the intensity of the blue colour, मतलब टेस्ट ट्यूब ए में भी कॉपर सल्फेट लेना था और टेस्ट ट्यूब बी में भी कॉपर सल्फेट लेना था, दोनों टेस्ट ट्यूब में कॉपर सल्फेट लेना था। और बी वाली टेस्ट ट्यूब में हमें दो लोहे की कीलें डाल देनी थी और 20 मिनट के बाद दोनों टेस्ट ट्यूब में जो कॉपर सल्फेट है, बी वाली टेस्ट ट्यूब के कॉपर सल्फेट के कलर को ए वाली कॉपर सल्फेट जो प्योर है बिना कील वाला, उससे कंपेयर करना है कि क्या चेंज हुआ, फिर कीलों पे ऊपर क्या असर हुआ ये देखना था। तो it is observe that on dipping the iron nails into copper sulphate solution the colour of the iron nail become brownish. तो आयरन नेल्स जो हैं वो तो आयरन नेल्स कैसी हो गई? ब्राउन हो गई। और the colour of and the blue colour of copper sulphate solution fade हो गया। सी यू एस ओ फोर का ब्लू कलर फेड हो गया, मतलब धुंधला हो गया। ठीक है, ये डिफरेंस हुआ। इट हैपन्स बिकॉज, ऐसा क्यों हुआ? आयरन मेटल जो है, iron reacts with, iron reacts with the copper sulphate solution and to from copper metal and iron sulphate solution. इसकी वजह से क्या हुआ, आयरन ने कॉपर सल्फेट के साथ रिएक्शन करी और उसके बाद क्या मिला, F E S O four और कॉपर अलग हो गया, solid. F E S O four aqueous बन गया, जबकि पहले कॉप आयरन जो था वो नेल जो सॉलिड थी, तो ये क्या बन गया, आयरन सल्फेट और कॉपर अलग से मिला। रिएक्शन देखते हैं हम इसकी। ये रही, दिस इज, ये रिएक्शन है। आयरन की नेल्स को कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में 20 मिनट तक रखने पर कीलें जो हैं वो तो ब्राउन हो गई और कॉपर सल्फेट का ब्लू कलर जो था वो फेड हो गया, धुंधला हो गया। क्यों? क्योंकि वहाँ पे आयरन सल्फेट बन गया, तो आयरन सल्फेट और कॉपर जो है वो अलग हो गया। तो ये क्या था, आयरन ने कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया। करते रिएक्शन, ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। कॉपर सल्फेट से आयरन ने कॉपर को डिस्प्लेस कर दिया और खुद उसकी जगह ले ली, तो ये डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। In this reaction iron has displaced और रिमूव्ड अनदर एलिमेंट। और ऐसा ही जिंक और कॉपर सल्फेट के साथ हुआ। जिंक ने सल्फ कॉपर को हटाकर कॉपर अलग हो गया और जिंक सल्फेट बन गया। सिमिलरली यहाँ पर लेड ने कॉपर को हटाया, कॉपर अलग हो गया, लेड क्लोराइड बन गया। तो ये कौन सी रिएक्शन है? Displacement reaction. Next activity 1.10 यानी 10 एक्टिविटी।
टेक अबाउट, ये हमको क्या बताएगी, ये वाली एक्टिविटी हमको बताएगी double displacement reaction. Take about 3 ml of sodium sulfate solution in a test tube. In another test tube, take about 3 ml of barium chloride solution. एक टेस्ट ट्यूब में तो सोडियम सल्फेट लेना है, दूसरे टेस्ट ट्यूब में बेरियम क्लोराइड लेना है। 3 एम एल, दोनों का जो मात्रा है बराबर ली। अब मिक्स द टू सॉल्यूशन, इन दोनों सॉल्यूशन को एक दूसरे में मिक्स कर देंगे तो क्या हो जाएगा? It is observed that on mixing the two solutions, barium Na2SO4 sodium sulphate को और बेरियम क्लोराइड को मिक्स करने पर हमें मिलेगा, ऐड करने पर हमको क्या मिलेगा? BaSO4 barium sulphate और टू एन ए सी एल। अब यहाँ पे आप क्या देख पा रहे हो, खाली मिक्स किया था, सिर्फ मिक्स करने पर क्या हुआ कि वाइट प्रेसिपिटेट इज फॉर्म। क्या मिला? वाइट प्रेसिपिटेट। और द प्रेसिपिटेट किसका है? प्रेसिपिटेट जो है वो बेरियम सल्फेट का प्रेसिपिटेट है, बेरियम सल्फेट का प्रेसिपिटेट है। और product of reaction between barium, so barium chloride का सॉल्यूशन और सोडियम सल्फेट का सॉल्यूशन हमें मिला। और वाइट प्रेसिपिटेट जो है वो किसका है? बेरियम सल्फेट का। बेरियम सल्फेट का वाइट प्रेसिपिटेट होगा। हमको ये याद, याद रखना है, जिससे कि किसी भी क्वेश्चन में डायरेक्टली इनडायरेक्टली पूछा जाए तो barium sulphate B S O four N A two S O four plus B A C L two ने तो एन ए बी एस तो यहाँ आ गया और एन ए इधर चला गया, ठीक है, तो अब टू एन ए सी एल बनेगा। <clears throat> Activity 11 last, ये हमको ऑक्सीडेशन रिएक्शन के बारे में बताएगी, ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन। इसमें एक ग्राम कॉपर पाउडर को एक चाइना डिश में रखा गया और गर्म किया गया। किसी भी चीज़ को गर्म कर रहे हैं, हीट कर रहे हैं, तो मतलब उसको <clears throat> एक वायर गॉज पे रखा गया, तो क्या होगा, कॉपर पाउडर जो है वो ब्लैक कॉपर ऑक्साइड में कन्वर्ट हो जाएगा। Copper powder powder gets coated with black copper oxide. Okay, reaction two C U solid plus O two जो कि गैस थी, oxygen from air, reaction two C U O ये भी solid. So that's all for this chapter. अब हम अगले वीडियो में इस क्वेश्चन, इस चैप्टर में से पूछे जाने वाले ऑब्जेक्टिव टाइप्स और वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन जो कि केस स्टडी है वो करेंगे। केस स्टडी पे जुड़े हुए क्वेश्चंस ज़रूर आएँगे, क्योंकि आजकल सीबीएसई जो है वो डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछती है कि ये बताओ वो बताओ, वो सिचुएशन दे देती है। और सबसे पहली बात कि CCT creative and critical thinking के बेसिस पे अब की बार पेपर आने वाला है, तो आप सीसीटी को सीरियसली लें।